एक बार महाराज कृष्णदेव राय का राज्यस्थापना दिन बड़े उच्छा के साथ मनाया गया इस दिन की बादचित के दौरान महाराज बोले वाँ, क्या शान से मनाया गया हमारा राज्यस्थापना दिन दो-तीन देश के प्रतिनी ध्यों को छोड़ कर कई देश के राजा या प्रधान उपस्तित थे महाराज हाँ जी, इसके अलावा सुन्दर सुन्दर भेट भी उन्होंने हमें दी है महाराज हाँ, हाँ, देखिए न, ये फुल्दान कितने सुन्दर है वो फुल्दान किसने दी है भेई ये, विलासपुर के राजा माधवसी ने भेट की है महुदै कैसी आकर शकर, कितनी नाजूख है ये फुल्दानी वाह जी महाराज, किन्तु महाराज, इसे हमें बहुत ही समभाल कर रखना होगा नहीं तो इसका सत्यानाश करने वाले लोगों की कोई कमी नहीं है यहाँ पर है ना महाराज हाँ हाँ, सही है, इन फुल्दानियों का तत्काल बंदोबस्त किया जाए वेंकट जी महाराज वेंकट, देखो, ये चार फुल्दानिया हमें भेट में मिली है, इन्हें ठीक से समालना जो आ गया महाराज और एक बात, उन्हें साफ तो रखना ही, किन्तु कहीं टूट न जाए इस बात का भी ध्यान रखना तुम विश्वासू हो, इसलिए ये काम तुम्हें सौप रहा हो वेंकट ये आपका बडपन है महाराज बाप रहे, कहीं महाराज को पता चल गया तो बाप रहे, अब मेरी खैर नहीं महाराज, महाराज, महाराज महाराज, राजस्थापना के दीन आपको भेट में मिले हुए फुल्दानों में से एक फुल्दान वेंकट के हाथों टूट गई क्या, एक फुल्दानी टूट गई? इस वक्त उस वेंकट को पकड़ो और बंदी बनाकर कल प्राता उसे फासी चड़ा दिया जाए जी, जो अग्या महाराज मुझे शमा कीजेगा महाराज, किन्तु आपने क्रोध की आवेग में वेंकट को जो सजा सुनाई है वो उसकी गलती की तुल्दा में बहुत ही कड़ी लगती है आप ज़रा शांत मन से सोचिए महाराज मुझे इस समय किसी के भी सलागी बिल्कुल आवशकता नहीं है किन्तु महाराज कह दिया ना एक बार, फासी का मतलब फासी ही राजा के सामने अपनी एक भी नहीं चलेगी ये जानकर चुप तो हो गए किन्तु अवरोध को मात ना दे तो वो तेनाली राम कैसे? वेंकट से मिलने तेनाली राम काराग्रो पहुचे तब व्याकुलता से वेंकट ने कहा तेनाली राम जी, फूलदान का टूटना जिर्फे काकसमाती था वो तो बिल्ली का धक्का लगा था उसमें मेरी कोई भूल नहीं थी हाँ हाँ, मुझे विश्वास है तुम्हारी बातों का वेंकट वो फूल दानी तुमने नहीं तोड़ी है तो ये बात आप महराज को समझाईए ना वे सिर्फ आप ही की बात सुनेंगे नहीं वेंकट वे इस वक्त मेरी कोई भी बात सुनने की मनस्तिती में नहीं है तुम अहाँ तुम केवल मैं जो कहूं वो ध्यान से सुनो और वैसा ही करो ठीक है सुनो समझ गहे? ठीक है चलो वेंकट अब तुम्हारी अंतिम घड़ी नस्दीक आ गई है हाँ वेंकट बताओ ना तुम्हारी कोई अंतिम इच्छा है क्या महराज उसे अवश्य पूरी करेंगे महराज मैंने प्रामानिकता से आपकी सेवा की है पर कल रात मेरे हाथो अक्षम में भूल हुई जिन फूलदानों के करण आज मेरे प्राण विपदा में है उन फूलदानों को आपकी उपस्तिती में देखने की मेरी इच्छा है हम्ँ, ठीक है, इसे ले चलो हम्ँ, चलिए राजपुरोहिट जी चलो देख लो विंकट, देख लो, जी भर के देख लो अरे ये क्या हो रहा है, विंकट, तुम्हें जिस भूल के लिए फासी की सजा सुनाई गई, वही भूल तुमने दोबारा की है जी महाराज, अब इस भूल के लिए, मुझे और दस बार फासी पर चड़ाईए देखिये, देखिये, कैसा मुझे चड़ा है ये महाराज इन तीन फूलदानियों को तोड़ कर तुम्हें क्या मिला विंकट? तीन मनुष्य का जीवन महाराज मतलब? महाराज, अगर मैंने ये तीन फूलदानों को तोड़ा नहीं होता तो उनकी देखभाल कल कोई न कोई तो करता ही था और उनके हाथों भी ये फूलदान कभी न कभी तो तूटने वाला ही था और वे भी एक दिन फासी पर चड़ जाते इन तीनों फूलदानों को मैंने तोड़ दिये इसी कारण से अन्य तीन मनुष्य के प्राण मेरे कारण बज गये हैं महाराज मुझे क्षमा कर दो व्यंकट, क्रोथ के आवेश में मैं तुम्हें तुम्हारी भूल की तुलना में बहुत ही कड़ी सजा दे रहा था किसी भी फूलदानी से मेरे लिए मेरी प्रजा का सेवकों का प्राण मुल्यवान है छोड़ दो इसे, व्यंकट, वाह, आज तुमने मेरी आखे खोल दी महाराज, आपकी आखे खोलने वाला मैं खौन? आखे खोलने वाले तो ये हैं, आपके तिनाली राम जी उन्होंने ही तो मुझे ये युक्ति बताई शबास तेनाली राम, आज मेरे हातों होने वाले एक बड़े पाफ से तुमने मुझे बचा लिया है मैं तुम्हारा आभारी हूँ धन्यबाद महराज